हाय गाइस मैं हूँ Jenny आपकी ट्रेनर और आप मुझे देख रहे हैं Learnex पर जहाँ आप सीखते हैं english through hindi. दोस्तों, आज का ज़माना बहुत ही अपडेटेड है, टेक्नोलॉजी भी बढ़ती जा रही है, है ना? तो आपने मुझे बहुत बारी रिक्वेस्ट किया था कि मैम हम जब चैट करेंगे तो ऐसे कौन से इंग्लिश के वर्ड्स होंगे जो हम चैट करने में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसीलिए मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन लेके आई हूँ। दोस्तों, आज के ज़माने में ना बहुत ऐसे SMS में या व्हाट्सएप पे acronyms यूज़ होते हैं, शॉर्ट वर्ड्स यूज़ होते हैं, और अगर आपको कोई मैसेज आ जाए और आप, अगर आपको उसका मतलब ना पता हो तो फिर तो ये प्रॉब्लम की बात है। लेकिन आज से घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं ऐसे आपके लिए वो वर्ड्स लेके आई हूँ जो बहुत ही कॉमन डेली लाइफ में यूज़ होते हैं SMS और व्हाट्सएप पर। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना लेसन बिना देर किए। सबसे पहला है एसैप। एसैप, इसका आपने डेफिनेटली सुना होगा। इसका मतलब होता है as soon as possible, as soon as possible. दोस्तों, ये एसैप मतलब अगर आप मैसेज में बात कर रहे हैं और बोल रहे हैं अरे मुझे डॉक्यूमेंट फटाफट भेजो, एसैप फटाफट भेजो को बोलते हैं ASAP, as soon as possible भेजो, ठीक है। ऐसी कोई भी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको फटाफट चाहिए तब आप इस एक्रोनिम का, इस शॉर्ट वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं हम अपना देखते हैं दूसरा आईडीसी, मतलब I don't care. I don't care. अब ये आपको शायद पता ना हो भाई, ये मेरा फेवरेट है आईडीसी। जब आपको ऐसा लगता हो चैट में कि यार किसी ने कुछ बोला है तुम्हारे बारे में, तो आप बोल सकते हैं आई डोंट केयर. पूरा लिखने की जगह आप बोल देंगे आईडीसी। तो ये है आई डोंट केयर. तीसरा है आईडीके, जो कि है I don't know. I don't know. Messages में आप कई बार आप समझ लीजिए बिज़ी हैं, ठीक है, कुछ काम कर रहे हैं और कोई आपको बार बार पूछ रहा है कि यार ये पता है क्या तुम्हें, या तो ये क्वेश्चन का आंसर पता है क्या तुम्हें, आजकल तो स्क्रीनशॉट वगैरह भेज भेज के पूछते रहते हैं लोग, राइट। तो अगर आपको नहीं पता होता है तो आप बोलेंगे I D K, I don't know. I R L यानी कि in real life. In real life मतलब सचमुच ज़िंदगी में, सचमुच अभी इसी ज़िंदगी में, इन रियल लाइफ। ये काफ़ी ऐसा short form है जो आप बोलते हैं कि हाँ भाई इन रियल लाइफ ऐसी चीज़ें होती है, या तो फिर हाँ इन रियल लाइफ में ऐसी चीज़ें नहीं होती। कोई कहता है ना कि यार मुझे ज़रूर सच्चा प्यार मिलेगा, तो आपके दोस्त बोलते हैं इन रियल लाइफ ऐसी सब चीज़ें नहीं होती, बकवास मत करो। या तो फिर कोई बोलता है यार भूत होता है, इन रियल लाइफ ये सब नहीं होता, ठीक है। तो तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है लेकिन लोगों को पता नहीं होता। तो इन रियल लाइफ। नेक्स्ट है डब्ल्यू बी यू, यानी कि व्हाट अबाउट यू। अब ये आप कहाँ पे यूज़ करते हैं? जैसे आप चैट करते रहते हैं और बोलते हैं कि hey Jenny what are you doing on Saturday, तो मैं बोलूँगी um nothing much, what about you, ठीक है। तो पूरा लिखने की जगह आप बोलेंगे डब्ल्यू बी यू, ताकि अगर आपको भी कोई ऐसा सवाल करे तो आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है। So what about you. Next है जी टी जी, यानी got to go. Got to go आप तब बोलते हैं जब आप समझ लीजिए चैट कर रहे हैं अपने दोस्तों के साथ या कहीं किसी के साथ भी, और आपको मम्मी ने बुला लिया या तो आपको इम्पोर्टेंट कॉल आ गया है और आपको निकलना है, बेसिकली कॉन्वर्सेशन ख़त्म करके निकलना है, तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं got to go, hey I got to go, बाद में बात करते हैं, ठीक है। समझ में आ गया? बहुत ही सिंपल है लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है। नेक्स्ट है बी आर बी, यानी कि बी राइट बैक। ये इसका मतलब होता है कि ज़रा रुकिए मैं अभी आती हूँ फटाक से, या तो अभी आता हूँ, ठीक है। अगर आप चैट कर रहे हैं और आप कुछ काम से आपको जाना है और वो इंसान आपका वेट ना करें, उसके लिए आप बोल सकते हैं wait a bit, be right back. Okay, so this is be right back. Next है, ये बहुत ही स्वीट है, ठीक है। जब आपको किसी को कहना हो कि आप कॉल करोगे क्या, will you call me, W Y C M, will you call me. बहुत ही स्वीट तरीका है। अब अगर आप समझ लीजिए आप किसी से बात करना चाह रहे हैं, चैट नहीं करना चाहते, तो आप ये लिखने के बजाय कि यार तुम कॉल कर सकते हो क्या, तो आप लिख सकते हैं W Y C M, will you call me.
नेक्स्ट है डब्ल्यू वाई डब्ल्यू एच, ये भी बहुत स्वीट है। Wish you were here, wish you were here. समझ लीजिए आप कहीं घूमने गए हैं, ठीक है, आप कहीं माउंटेन्स में हैं और आपके दोस्त हैं जो बहुत एडवेंचरस हैं पर वो नहीं आ पाए ट्रिप पे, तो आप बोल सकते हैं कि wish you were here, it is so beautiful, wish you were here. देखिए कितना अच्छा लगता है और कितना शॉर्ट है, कितना स्मार्ट है। So wish you were here. Next है टी एम आई, मतलब too much information. Too much information. जब आपको आपके दोस्त या कोई भी आपको ज़रूरत से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे रहा हो, ठीक है, जिसकी जानने की आपकी कोई ज़रूरत नहीं है, तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। टू मच इन्फॉर्मेशन। सपोज समझ लीजिए कि कोई आपको आ, अपनी डेट के बारे में बता रहा है, लेकिन वो बताया जा रहा है, बताया जा रहा है, फिर आप बोलेंगे भाई कुछ तो पर्सनल रख लो, टू मच इन्फॉर्मेशन। या तो फिर कोई ऑफिस के कलीग हैं और वो आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं जो आपको नहीं जाननी, तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। T M I, too much information. Last है, ये मेरा फेवरेट है, एन वी एम, मतलब नेवर माइंड, यानी कि कोई बात नहीं। समझ लीजिए कोई आपको कुछ कहना चाह रहे हैं, यार सॉरी यार मैं नहीं आ पाऊँगा, मैं नहीं आ पाऊँगी, तो आप कहना चाहते हैं यार ठीक है कोई बात नहीं, कहने की जगह आप बोल सकते हैं एन वी एम, नेवर माइंड। तो दोस्तों ये थे बहुत ही स्मार्ट, सिंपल और बहुत ही आजकल ज़्यादा चल रहे हैं वैसे वाले S M S and WhatsApp acronyms, ऐसे शॉर्ट वर्ड्स जो chatting world में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि कॉल पर या बात करते हुए आमने सामने, तब इन शॉर्ट वर्ड्स का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है। लोग आपको पागल समझेंगे, वो आपको पूछते रहेंगे इसका क्या मतलब होता है, इसका क्या मतलब होता है। ये सिर्फ S M S and WhatsApp के लिए ही है, ठीक है। आई होप आपको ये आज का लेसन अच्छा लगा होगा। लगा होगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ हर जगह पर, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा अगर आपने अभी तक के नहीं किया हो। मैं जल्द मिलूंगी एक नए इंटरेस्टिंग लेसन के साथ। Till then keep smiling, keep practicing and take care. Bye.